हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ हेल्दी आटे के लड्डू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये हमारे घर पे एक रिलीजन पर्पस से बनता है। ये इतनी सारी क्वांटिटी में बनाए हैं। ये दिवाली के दिन या तो देव दिवाली रहती है, कार्तिक की पूर्णिमा या तो चैत्री पूर्णिमा अभी गई गई, इन तीन दिनों में कोई भी एक दिन हमारे यहाँ पे बनते हैं। और ये हमारी कुल देवी को भोग चढ़ता है। उसके बाद जो घर की कुंवारी लड़कियाँ रहती है वो पहले खाती है और उसके बाद घर के सभी लोग खाते हैं। तो ये मैंने लड्डू चैत्री पूनम के दिन, चैत्री अभी नवरात्रि उसके बाद जो पूर्णिमा आती है उस दिन बनाए थे। तो ये गाय के घी से ही मैंने बनाए थे। तो ये सवा किलो गाय का घी है और सवा किलो हमारा चपाती वाला गेहूँ का आटा है। आ, कोई भी इसे बारीक या करकरा दरदरा आटा हमें नहीं चाहिए। ये जो चपाती वाला बारीक आटा रहेगा इससे ही ये लड्डू है बहुत सॉफ्ट और बढ़िया बनेंगे। तो इसमें गाय का घी यूज़ करते हैं क्योंकि जो गाय का जो घी रहता है वो पचने में हल्का भी रहता है और उसके फ़ायदे और बेनिफिट्स भी बहुत है। तो बस ये जितना हमें घी लेंगे उतना ही हमें आटा लेना है और अभी इसको हमें मीडियम आंच पे सेकना है। तो ये मैंने तो बहुत बड़ी क्वांटिटी में लिया है। तो और जो मेरा बर्तन भी है वो बहुत बड़ा है और जो चूल्हा है थोड़ा छोटा है, तो इसके लिए मैं तेज़ आंच पे इसको कंटिन्यू इस तरह से चलाते रह रही हूँ। ज़रा भी इसे छोड़ना नहीं, अदरवाइज़ नीचे चिपक जाएगा तो थोड़ी जलने की मतलब वो टेस्ट आएगा तो वो मज़ा नहीं आएगा। और आप कम क्वांटिटी में भी मतलब पहली बार आप ट्राई करें तो पाव किलो आटा पाव किलो घी से भी बना सकते हैं। तो तभी आज को हमें मीडियम आंच पे ही हमें इसे सेकना है। तो इसको कंटिन्यू हमें सेकते जाना है। तो हमारे घर पे तो ये इवन इस तरह से रिलीजन के तौर पे भी बनता है। इवन जब भी डिलीवरी होती है प्रसूता की, तभी डिलीवरी के टाइम पे जब भी बच्चा आ जाता है उसके बाद हमारे में जो घर के बड़े बुज़ुर्ग रहते हैं ये वो माँ के लिए बनाते हैं इस तरह से के लड्डू, ताकि वो रोज़ जो अगर बच्चा दूध पीता है तो माँ को बहुत भूख लगती है कभी-कभी और कभी टाइम नहीं मिलता है तो वो कुछ भी मतलब बच्चे के पीछे रहते तो खाना बना नहीं सकते, तभी भूख लगता है, तभी इस तरह के वो लड्डू खा के उसके ऊपर दूध पीती है। तो एक उसको अच्छा सा बढ़िया सा टीका मतलब एक हेल्दी ऑप्शन मिल जाता है, कोई भी जंग या कुछ खाने खा खाना ले इसके लिए। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे जो माँ रहती है वो अपने बेटी को ये इस तरह के लड्डू बना के देती है। तो ये बहुत ही तभी हेल्दी मतलब साबित होते हैं एक प्रसूता के लिए। तो बस कंटिन्यू चलाते चलाते लगभग पौना घंटा एक घंटा हो चुका है। तो ये आटा भी हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो, हो गया है। तो अभी इस टाइम पे और आपको जैसे सेकेंगे तो ये हल्का भी हो जाएगा आटा। तो तभी इसमें डेढ़ सौ ग्राम जितना ये बारीक वाला गोंद रहता है वो डालेंगे। आपको चाहे तो आप इसका मिक्सी में पीस के उसका पाउडर भी डाल सकते हैं, पर थोड़े से इस तरह से क्रंची आएगी मुंह में तो बढ़िया लगेगी। और इवन डेढ़ सौ ग्राम जितनी मैंने मामरो बादाम आती है वो डाली, आप नॉर्मल बादाम भी ले सकते हैं। तो मामरो बादाम तो बहुत ही हेल्दी मतलब दिमाग के लिए बहुत ही तेज़ और बढ़िया रहते हैं, उसके भी बहुत सारे गुण हैं।
तभी कंटिन्यू उसको चलाते रहना और जो गुंद है उसको ज़रा भी कच्चा नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज़ दांत में चिपकेगा। तो आटा अच्छे से गर्म रहता है तो अच्छे से हमारा गुंद है वो फूल चुका है और गुंद से भी कमर के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहता है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ये दो टाइप के मैं पाउडर डाल रही हूँ, कंठोला पिपरी मुठ का पाउडर और सोट का पाउडर, एक एक बड़ा चम्मच। तो ये भी बहुत ही बढ़िया है, हेल्थ बेनिफिट है इसके। ये आपको कफ, सर्दी, बुखार में आपको मतलब बहुत बढ़िया साबित होता है। इससे आपको कफ या कुछ भी नहीं होगा। और इवन ये सर्दियों में तो बहुत ही ये पाउडर खाते हैं। इससे जो पेट के कुछ दर्द है या कुछ भी, उसके बहुत फ़ायदे हैं। आपको कमज़ोरी रहती है या तो कुछ भी आपको शरीर टूटता है तो ये पाउडर बहुत ही हेल्दी रहते हैं। तो ये मिक्स करने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच जितना मैं इलायची का पाउडर भी डाल रही हूँ, जिससे फ्लेवर, स्मेल और टेस्ट बढ़िया आए और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस आटा अच्छे से और डार्क ब्राउन हो चुका है, अच्छे से सिक चुका है, ज़रा भी कच्चापन नहीं रहा। तभी इसमें अभी मीठापन हम इसमें ऐड करेंगे। तो मीठापन में इसमें मैं गुड़ डालूँगी। तो गुड़ शक्कर से भी ज़्यादा गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। तो ये मैं यहाँ पे मैं ऑर्गेनिक गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ ताकि जल्दी से ये इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो इस इसको जो भी गुड़ डालेंगे तभी गैस की आँच को मैं बंद करके एक मिनट के बाद ठंडा, एक मिनट के बाद जैसे बंद करने के बाद गैस की आंच को बंद करने के बाद ही इसको डालना है और कंटिन्यू इसको चलाते रहना है ताकि जो पाउडर है अच्छे से ये गर्म मिश्रण में पिघल जाए। और इसको एकदम गैस के आँच चालू हो तभी गुड़ नहीं डालना है, अदरवाइज़ उसका पाक हो जाएगा तो हमारा जो लड्डू है वो कड़क हो जाएगी। तो बस ऐसे ही हमें कंटिन्यू मिक्स करते जाना है। तो ऐसे ही ये जो मिश्रण है थोड़ा हल्का ठंडा भी हो जाएगा और आपको एक बार इस तरह से हाथ में थोड़ा लेके देखना है तो बढ़िया से ये मतलब बंध रहा है तो ये लड्डू बना के लिए प्रॉपर तैयार है। तो अभी इस तरह का एक चमचा मैं ले रही हूँ तो ताकि मेरे जो लड्डू है समान माप के पूरे हो, ना ही ज़्यादा बड़े ना ही छोटे हो, सभी एक आ, माप के हो। तो इसके लिए इस तरह से चमचे से थोड़ा मिश्रण ले रही हूँ और लड्डू बांधती जा रही हूँ। दबा प्रेस करते करते उसको लड्डू के बांधना है। तो बस ये सभी लड्डू मैं बना रही हूँ। वीडियो में आपको तो स्पीड में लग रहा लगा, लेकिन एक गोल लड्डू बनाते मुझे एक घंटा हो गया था। तो ये विंटर के टाइम में तो इसमें मैं बहुत और भी हम लोग पाउडर डाल के, जैसे हलीम बीज जो असेरियो बोलते हैं, इवन जेस्टी मत का पाउडर, खारिक जो छुआरे बोलते हैं उसका powder, even mix dry fruit का पाउडर, अलसी के बीज रहते हैं, ड्राई कोकोनट रहते हैं, इस तरह के बहुत सारे और भी आयुर्वेदिक पाउडर आयुर्वेदिक शॉप में मिलते हैं, वो थोड़े थोड़े डालते हैं। पर ये बहुत अभी मैंने ये चैत्री मैंने बनाई थी तो इस टाइम पे थोड़ी गर्मी रहती है तो ऐसे इतने हैवी पाउडर, गर्म पाउडर हम खा नहीं सकते और ज़्यादातर इस तरह के पाउडर का थोड़ा टेस्ट किसी को अच्छा लगता है नहीं, तो हम नॉर्मल इस तरह से सिर्फ दो ही पाउडर और थोड़ा इलायची पाउडर डाल के बनाते हैं तो बच्चों को और हमारी जनरेशन को, मतलब यंग जनरेशन को भी ये बहुत अच्छे लगते हैं।
तो इस तरह से और विंटर में बनाएंगे तो आप जो मैंने बोली वो सभी पाउडर आप यूज़ करके बनाएं तो इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट रहते हैं। तो बातों बातों में मेरे सभी लड्डू बढ़िया से बन के रेडी है। और ये लड्डू मतलब मैंने थोड़े से अपने इन लॉज और थोड़े मेरे पेरेंट्स को दिए थे तो वो भी अच्छे से हेल्थ बनाए और थोड़े से मैंने घर के लिए खाए थे तो जल्दी से। और ये मैं लड्डू कम से कम एक से डेढ़ महीना तक आराम से घर पे मतलब खा सकते हैं और रोज़ के आपको एक लड्डू या दो लड्डू खा सकते हैं। और इससे कोई वज़न वज़न बढ़ता नहीं है, मतलब हेल्थ पर्पस के लिए बहुत ही हेल्दी लड्डू है। आप मॉर्निंग में अगर चाय कॉफ़ी कुछ ऐसा कुछ पीते नहीं हो तो एक लड्डू और उसके साथ गर्म दूध पी सकते हैं। इवन शाम के टाइम में पाँच छः बजे छोटी छोटी मोटी भूख लगती है तभी भी एक लड्डू या तो दूध पी सकते हैं। उसके ऊपर लड्डू के ऊपर एक कप दूध गर्म पीते हैं तो लग, मतलब सोने पे सुहागा ही हो जाता है। और आजकल के छोटे जो बच्चे रहते हैं उनको मॉर्निंग में कभी-कभी स्कूल जाते हैं तो दूध उनको अच्छा नहीं लगता, तो उनको टिफ़िन में एक लड्डू दे दीजिए, तो मॉर्निंग में एक लड्डू खिला लीजिए। इवन शाम के टाइम में पाँच छः बजे भी उनको कुछ मीठा खाने की क्रेविंग बच्चों लोग को होती है तो बिस्किट केक पेस्ट्रीज़ खाते हैं, उससे भी ज़्यादा ये अच्छा मतलब एक ऑप्शन है। आप एक लड्डू उनको दे दीजिए तो मतलब आ, उनकी मीठे की जो क्रेविंग है वो भी कम हो जाएगी और शक्कर भी नहीं खाएंगे। तो आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ, देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर सॉफ्ट सॉफ्ट बने हैं। तो आप ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक।